इस वीडियो में हम लोग सीखने वाले हैं वॉल फैन को fitting करने का सही तरीका। बहुत लोग क्या करते हैं कि ये फैन को जो है फिट करते समय कोयल को काट देते हैं या फैन जो है उनसे फ्री नहीं होते रहता है। तो इस वीडियो को देखने के बाद आप लोग समझ जाएंगे कि फैन को जो है fitting करने का सही तरीका क्या है, फैन को हम लोग कैसे fitting करेंगे ताकि फैन जो है फ्री हो जाए और फैन का जो है कोयल fitting करते समय कोयल नहीं कट पाए। तो आप इस वीडियो को शुरू से लास्ट तक जरूर देखिएगा और हमारे चैनल पे पहली बार आया हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम इस सभी नट को खोल लेते हैं, उसके बाद आपको फिर हम बता रहे हैं कि इसको कैसे जो है fitting करना है। देखिए इस सभी नट को हमने इसे खोल दिया है। अब इसे हम लोग बाहर खींच लेंगे इस तरह। और उसके बाद देखिए इसमें जितना भी कचरा लगा हुआ रहता है उसे हमें पोंछना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी होता है, क्योंकि कोयल में जो है कचरा नहीं जाना चाहिए। तो इसलिए हम इसे पहले साफ कर लेते हैं। देखिए आप ब्रश मार सकते हैं या किसी भी ख़राब कपड़ा से इसे जितना भी इसमें कचरा है उसे पहले साफ कर देना है। तो देखिए हमने इस सभी कचरा को जो है अच्छा से साफ कर दिया है, क्योंकि कोयल में एक ठोप भी कचरा, थोड़ा सा भी कचरा नहीं जाना चाहिए, नहीं तो कोयल का उससे लाभ लाइफ जो है कमता है। और उसके बाद देखिए इसमें भी कचरा लगा हुआ है, तो इसको कचरा के भी हम लोग क्या करेंगे, साफ कर देंगे। तो देखिए इसमें भी जितना कचरा लगा हुआ था हमने इस सभी कचरा को साफ कर दिया है। उसके बाद देखना है क्या ये बूस जो है <clears throat> ये बूस कटा हुआ है या फिर सही है, तो इसे भी देख लेना चाहिए अच्छी तरह से, नहीं तो अगर बूस कटा हुआ रहेगा तो रगड़ खा के जो है कोयल जल सकता है। तो इसे हमारा बूस जो है तो सही है, तो हम क्या करेंगे इसमें जो है मोबिल धर देंगे ताकि बूस जो है और भी ज़्यादा फ्री हो जाए। कोई भी बूस वाला पंखा जो है बिना ये मोबिल धरे हुए आपको नहीं कसना है। देखिए हमने मोबिल इसमें डाल दिया है, आगे पीछे दोनों तरफ मोबिल डालना है। देखिए आगे वाला में हमने मोबिल डाल दिया और पीछे वाला में भी यहाँ पे जो है मोबिल डाल के तब आपको कसना है। उसके बाद इस रोटर में कोयल डालने से पहले हमें क्या कोयल को देखना होता है कि इस कोयल में जो देखिए यहाँ ये पेपर जो जिबिया लगा हुआ है यह कोई भी उठा हुआ तो नहीं है। अगर उठा हुआ कोई है तो इसे हमें बैठा देना है। और उसके बाद हमें ये भी देखना है कि यह कोयल जो है यह कोर से ज़्यादा तो हाइट नहीं है, तो हमें इस तरह से जो है कोई भी चीज़ रख के नाप लेना है, या इस तरह से भी यह जो हम अंदाज़ा ले सकते हैं कि कोयल जो है इस कोर से हाइट है या नीचे है। कोयल जो है हरदम जो है इस कोर से नीचे रहना चाहिए ताकि फिट करने में जो है कोयल कटे नहीं।
और उसके बाद इस बाहर साइड से भी जो है देख लेना चाहिए कि कोयल ज़्यादा निकला हुआ तो नहीं है, नहीं तो आप जब इस कवर को इसमें लगाएंगे तो उस समय भी जो है आपका बाहर से जो है कोयल कट सकता है। तो चलिए हम आपको अब फिट करके इसमें बताते हैं कोयल। हमने इस कोयल को साइड से जो है टेप लगा दिया है क्योंकि हमारे कवर में जो है साइड से बहुत काफ़ी कम जगह है। इसमें देखिए ये जो जगह है बाहर में थोड़ा ज़्यादा निकला हुआ है, इसमें जगह थोड़ा कम है, इसलिए हमने टेप लगा दिया है ताकि कोयल जो है इसमें कभी भी सटे नहीं। तो चलिए अब हम आपको इसमें जो है कोयल को फिट करके दिखाते हैं। देखिए कोयल को जो है इस तरह से सीधा पकड़ना है इस डायरेक्शन में, और कोयल को जो है सीधा एकदम सीधा इसमें स्लॉट में ये रोटर में डाल देना है और उसके बाद इसे हमें बैठा देना है। अब क्या करना है कि इस कवर को लेना है और ये देखिए मूविंग वाला साइड जो है ये नीचा होना चाहिए और ये मूविंग को ऑन ऑफ करने वाला साइड जो है ऊपर रहना चाहिए। तो चलिए अब हम आपको इस कवर को जो है भी कस के दिखा रहे हैं। देखिए इस कवर को जो है डालते समय जो है काफ़ी सही से डालना चाहिए, नहीं तो जो है ये साइड से कोयल में लग सकता है। मैंने तो ये टेप लगा दिया है, मगर अगर आप नहीं लगाते हैं तो ये जो है कोयल कटने का डर हो सकता है, तो इसलिए हमने इसको टेप लगा दिया है और आसानी से इसको हम फिट कर रहे हैं। तो देखिए हमने इसको टेप लगाने के बाद कवर को लगा दिया है। अब हमें इसे थोड़ा सा हथौड़ी से जो है ठोक कर इसे हमें बैठा देना है। मूविंग पर जो है हथौड़ी नहीं लगना चाहिए, कवर पे ही मारना है। देखिए इस टाइप का जो है कवर को कभी भी लोहे वाला हथौड़ी से नहीं ठोकना चाहिए, इसे जब भी आप ठोके तो प्लास्टिक का हथौड़ी से ठोकना चाहिए। तो हमने इसे इसलिए प्लास्टिक के हथौड़ी से ठोक रहा है, नहीं तो ये कवर जो है फूट सकता है। तो इसे कवर को बैठाने के बाद हम इसे सभी नट को इसमें कस देते हैं। तो हमने सभी नट को जो है अब फुली तरह से पूरी टाइट कर दिया है। और उसके बाद जब सभी नट को टाइट कर लेंगे तो हमें क्या देखना है, इस पंखे को घुमा के देखना है कि अब फ्री जो है घूम रहा है या नहीं। अगर फ्री घूम रहा हो, नहीं घूम रहा हो तो भी जो है एक आध हथौड़ी आपको इधर उधर मार देना है ताकि जो है जाम बाद में ना हो सके। और इसे फिर भी ठोकने के बाद दोबारा सभी नट को जो है आपस में चेक कर लेना है कि कोई नट तो जो है ढीला नहीं हुआ है। तो हम सभी नट को चेक कर लेते हैं। देखिए हमारा सभी नट जो है पूरी तरह से टाइट है। अब हम इसे क्या करेंगे, हमारा पंखा भी पूरा फ्री हो चुका है। अब हमें क्या करेंगे, इसे हम cannection करेंगे। देखिए हमने इसमें टोटल छः लूप निकाला है क्योंकि यह जो है हमने हाई लो स्पीड में इसे बाइंडिंग किया है। तो अब चलिए हम इसको भी cannection करके आपको बता रहे हैं कि हाई लो का cannection जो है कैसे किया जाता है।
तो देखिए कोई भी हाई लो, देखिए कोई भी जो Fan है जिसमें हाई लो का cannection किया जाता है उसमें टोटल जो है छः लूप होता है। तो हम आप, आपको cannection करके बताते हैं कि छः लूप का जो है cannection किस तरह किया जाता है। देखिए छः लूप जो होता है उसमें एक होता है कॉमन, तो हमने इस रेड वाले तार को जो है कॉमन बना दिया है। और ये जो मेरा देखिए ये काला वाला तार दो है, तो इसमें हमने एक कंडेंसर के लिए निकाल दिया है और एक जो है हाई लो के लिए जो है हमने सबसे हाई के लिए ये निकाला है और मीडियम के लिए ये निकाला है रेड वाला। ये देखिए ये रेड एक अलग है और ये रेड एक अलग है, तो हमने इस रेड को जो है हाई के लिए निकाल दिया है और इसे जो है नहीं सॉरी ये जो है मेरा काला वाला हाई है और ये मीडियम है और ये पीले वाला जो है लो के लिए है। और मेरा एक लूप जो बच जा रहा है ये ब्लू कलर, हमने इसे भी कैपेसिटर के लिए निकाला है। तो चलिए अब अब इसे जोड़ते हैं। तो हमने दो, दो तार को जो है कैपेसिटर पे जोड़ दिया है। उसके बाद मेरा जो है बच गया है यहाँ चार ठो लूप, तो चार ठो में जो है मेरा ये रेड वाला एक कॉमन है और ये तीन ठो लूप जो है यह हाई लो मीडियम के लिए है। तो अब हमें देखना है स्विच के बाद ये जो है मेन कॉमन के लिए कौन सा तार गया हुआ है। तो मेरा कॉमन के लिए यहाँ जो है ये पीला कलर का तार है, तो हम इस पीला कलर में जो है इस रेड कलर को जोड़ देंगे। और उसके बाद जो है स्विच में ध्यान देना है कि स्विच में जो है एक नंबर दो नंबर कौन सा है। तो हमें क्या करना है, ये देखिए ऊपर वाला तो जो है ये सभी को ऑफ करने के लिए है और ये वन टू थ्री हाई, ये देखिए ये सबसे लो है, मीडियम है और ये हाई है। तो हम क्या कर देंगे, बारी बारी से जो है इस तीनों लूप को जो है इस स्विच में जोड़ देंगे। तो अब इस वीडियो को हम यहीं पे एंड करते हैं। आप लोग समझ गए होंगे कि जो है Fan को fitting करते समय क्या-क्या चीज़ के ध्यान रखना चाहिए, Fan को कैसे fitting करते हैं, इसे हाई लो मीडियम का cannection कैसे करते हैं। अगर आप लोग समझ गए हैं तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। चलते हैं तब तक के लिए नेक्स्ट वीडियो में।